Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 28 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है इसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। C Rajagopalachari held what national leadership position after India gained independence? C Rajagopalachari ने भारत की आज़ादी के बाद किस पद को संभाला? ऑप्शन है आपके सामने, viceroy of India, president of India, chief justice of India या फिर गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, फिर आगे बढ़ेंगे। Current Affairs Funda का जो टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि ये सेम क्वेश्चन हम आंसर के साथ वहाँ भी पोस्ट करते हैं daily. Who has been appointed as the Chief Executive Officer and Chairman of the Railway Board? Railway board के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी होगा, अनिल कुमार लाहोटी। अनिल कुमार लाहोटी ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और चेयरमैन बने हैं रेलवे बोर्ड के। ये 1 जनवरी 2023 से विनय कुमार त्रिपाठी को सक्सीड करेंगे। आपको जानना चाहिए, इंडियन रेलवे बोर्ड के चेयरपर्सन और सीईओ ये एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होते हैं इंडियन रेलवेज के। और साथ ही आपको भी जानना चाहिए, ये ex officio principal secretary to the government of India for the ministry of railways ये भी होते हैं। Who has been reappointment who has been reappointed as the MD and CEO of Suryoday Small Finance Bank for 3 years effective January 23, 2023? 23 जनवरी 2023 से प्रभावी 3 वर्षों के लिए सूर्योदय लघु वित्त बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, भास्कर बाबू रामचंद्रन।
तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भास्कर बाबू रामचंद्रन को सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ के तौर पर रीअपॉइंटमेंट की मंजूरी दे दी है अगले तीन साल के लिए। तेईस जनवरी दो हज़ार तेईस से इनका ये दोबारा से कार्यकाल शुरू होगा। आपको जानना चाहिए इस सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में। सबसे पहले साल दो हज़ार आठ में ये Suryoday micro finance private limited के नाम से चेन्नई में इनकॉर्पोरेट हुआ। उसके बाद ये एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बना सूर्योदय माइक्रो फाइनेंस लिमिटेड के नाम से दो हज़ार पंद्रह में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो सूर्योदय माइक्रो फाइनेंस है इसको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अप्रूवल मिला छब्बीस अगस्त दो हज़ार सोलह को कि ये स्मॉल फाइनेंस बैंक के तौर पर अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर सकता है और तेईस जनवरी दो हज़ार सत्रह से इसने अपना ये बैंक वाला काम जो है ये शुरू किया। अगर हम बात करें इसका हेडक्वार्टर्स नवी मुंबई महाराष्ट्र में है। टैगलाइन है a bank of smiles. Which former president of Maldives was sentenced to 11 years in prison after a court found him guilty of money laundering and accepting a bribe? Maldives के किस पूर्व राष्ट्रपति को एक अदालत द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग और रिश्वत स्वीकार करने का दोषी पाए जाने के बाद ग्यारह साल की जेल की सज़ा सुनाई गई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है अब्दुल्ला यमीन। तो जानिएगा मालदीव्स क्रिमिनल कोर्ट ने यहाँ के जो मालदीव के फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं अब्दुल्ला यमीन, इनको ग्यारह साल की जेल में भेज दिया है। साथ ही फाइव मिलियन यूएस डॉलर का फाइन भी लगाया है। कोर्ट ने पाया कि जो यमीन है इन्होंने गवर्नमेंट के कंट्रोल में जो आइलैंड आता है, एक आइलैंड आता है गवर्नमेंट के कंट्रोल में, उसे इन्होंने लीज पर दिया और उससे जो पैसा आया वो अपने पास रखा। आपको बताएं दो हज़ार तेरह से दो हज़ार अट्ठारह तक ये मालदीव्स के प्रेसिडेंट रहे हैं। मालदीव्स के बारे में बेसिक जानकारी है तो कैपिटल माले है, करेंसी यहाँ की रुपया है, प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली और यहाँ के जो लेजिस्लेटिव बॉडी है इसका नाम है People's Majlis. As per the Centre for Economics and Business Research, India will become ten trillion US dollar economy by which year? Centre for Economics and Business Research के अनुसार भारत किस वर्ष तक टेन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी ट्वेंटी थर्टी फाइव। तो जानिएगा Centre for Economics and Business Research C E B R, जो कि United Kingdom based economics consultancy firm है, इसने कहा है कि भारत दो हज़ार सैंतीस तक थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। क्वेश्चन में हमने टेन ट्रिलियन इकोनॉमी का पूछा है, ये अभी हम बात करें थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी की। दो हज़ार सैंतीस तक क्या हो जाएगा? थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा।
अच्छा, अगर हम इस रिपोर्ट की बात करें तो ये फोर्टीन्थ एडिशन रहा इस रिपोर्ट का। रिपोर्ट का नाम है world economic league table W E L T twenty twenty three, fourteenth edition रहा है। इसमें बताया इन्होंने कि भारत की जो नेक्स्ट फाइव ईयर्स में जो जीडीपी ग्रोथ है ये सिक्स पॉइंट फोर परसेंट रहेगी। उसके बाद जो नाइन ईयर्स है उसमें सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट रहेगी। इन्होंने बताया कि दो हज़ार बाईस तेईस में सिक्स पॉइंट एट परसेंट भारत की जीडीपी ग्रोथ रहने वाली है। अब बात करते हैं जो हमने क्वेश्चन पूछा है। इस रिपोर्ट ने ये कहा है कि दो हज़ार पैंतीस में भारत टेन ट्रिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा। इन्होंने बताया कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डेट है वो फिलहाल जीडीपी का 83.4 परसेंट है, वहीं फिस्कल डेफिसिट जीडीपी की 9.9 परसेंट है। इन्होंने ये बताया कि ग्लोबल इकोनॉमी 2022 में 100 ट्रिलियन यूएस डॉलर का आंकड़ा पार कर चुकी है, लेकिन 2023 में जो वर्ल्ड इकोनॉमी ये स्टॉल कर जाएगी, थोड़ी रुकी रुकी सी हो जाएगी। इन्होंने ये बताया कि चाइना यूनाइटेड स्टेट्स को ओवरटेक कर लेगा और वर्ल्ड की लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा 2036 में। The Department of Fisheries, Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying under Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana implemented with effect from twenty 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 one provides insurance coverage to fish, uh, fishers. मत्स्य विभाग, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय 2020-21 से लागू की गई प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत मछुआरों को बीमा कवरेज प्रदान करता है। तो जानेंगे इसके बारे में। देखिए, ये हाल ही में पार्लियामेंट में ये जानकारी दी गई है कि जो डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज़ है, जो कि Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Government of India के तहत आता है, ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो कि 2020-21 से इम्प्लीमेंट की जा रही है, इसके तहत इंश्योरेंस कवरेज प्रोवाइड कराता है जो फिशर्स हैं, जो मछुआरे हैं उनको, चाहे उनमें फिश वर्कर्स हों, फिश फार्मर्स हों या भी और किसी कैटेगरी के हों जो फिशिंग से संबंधित हों। तो अगर हम इस इंश्योरेंस की बात करें तो पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस इसमें प्रोवाइड करा जाता है accidental death and permanent total disability के तहत। ढाई लाख रुपए का इंश्योरेंस प्रोवाइड कराता है परमानेंट पार्शियल डिसेबिलिटी के लिए और hospitalisation expenses in the event of accident for a sum of rupees twenty five thousand, पच्चीस हज़ार रुपये का हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंसेस प्रोवाइड कराते हैं। आपको जानना चाहिए जो ये स्कीम है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ये 10 सितंबर 2020 को लॉन्च की गई थी। 2019-20 के यूनियन बजट में इसको अनाउंस किया गया था। इस स्कीम का मोटो है reform, perform and transform. India and ADB signed 125 million US dollar loan to improve urban services in which state? Bharat और एडीबी ने किस राज्य में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए 125 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी तमिलनाडु है।
तो आपको जानना चाहिए Government of India and Asian Development Bank ADB, इन्होंने 125 मिलियन यूएस डॉलर का एक लोन एग्रीमेंट को साइन किया है, जिसके तहत तमिलनाडु की तीन सिटीज़ कोयम्बटूर, मदुरई और तूतुकुड़ी, इन तीनों ही सिटीज़ में drainage and water supply system और सीवेज कलेक्शन, इस सभी जो ये पूरी तरह का सिस्टम है ड्रेनेज से संबंधित, सीवेज से संबंधित, वाटर सप्लाई से, से संबंधित, तो इन सभी को सुदृढ़ किया जाएगा इस लोन के साथ, 125 मिलियन यूएस डॉलर लोन के साथ। अच्छा, तो ये जो लोन दिया गया ना, ये एक पार्ट है। ओवरऑल 2018 में एडीबी के साथ एक लोन एग्रीमेंट साइन हुआ था 500 मिलियन यूएस डॉलर का। तो इसके तहत जो तमिलनाडु की सिटीज़ हैं तो उनमें जो ये इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे ड्रेनेज हो गया, वाटर सप्लाई सिस्टम है, तो इसको मजबूत करने के लिए ये लोन साइन किया गया था। तो अब ये तीसरा लोन दिया जा रहा है इसी के तहत 500 मिलियन यूएस डॉलर के तहत, third and the last tranche. तो आखिरी ये जो लोन की एक आप कह सकते हैं कि राशि दी जा रही है इन तीन सिटीज़ के लिए। टोटल टेन सिटीज़ के लिए दिया गया था ये लोन, लेकिन अब जो लास्ट की है ये तीन सिटीज़ बची थी, अब इनके लिए दिया जा रहा है। Bharti Airtel and which health care group conducted India's first five G driven artificial intelligence guided colonoscopy trials. Bharti Airtel और किस स्वास्थ्य सेवा समूह ने भारत का पहला फाइव जी चालित कृत्रिम बुद्धिमत्ता निर्देशित कोलोनोस्कोपी परीक्षण किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है अपोलो हॉस्पिटल्स। आपको जाना चाहिए भारती एयरटेल और अपोलो हॉस्पिटल्स, इन्होंने मिलकर इंडिया का first five G driven artificial intelligence guided colonoscopy trial किया है। किसके साथ मिलकर? Technology companies HealthNet Global, Amazon Web Services and Avesha के साथ मिलकर। आपको ये जानना चाहिए ये जो ट्रायल है इसको एयरटेल की फाइव जी टेक्नोलॉजीज में जो ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको यूज़ करके ये टेस्ट कंडक्ट किया गया है और इस टेस्ट को कंडक्ट करने में बहुत ही कम समय लगा है, यानी कि बहुत फास्ट तरीके से कोलन कैंसर का डिटेक्शन किया गया है। अगर हम मैनुअली करते हैं, यानी जैसे हाथ से हम जो भी करते हैं डॉक्टर वगैरह डिटेक्ट करते हैं, तो उसमें वो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है और, और प्रति केस 30 से 40 मिनट उसमें लगते हैं। लेकिन ये अब काफ़ी फास्ट है, जिसमें आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ कर रहे हैं एयरटेल के फाइव जी टेक्नोलॉजीज़ के साथ। Which IIT's programs on data science and NPTEL won Wharton QS Reimagine Education Awards? Data science और एनपीटीईएल पर किस आईआईटी के कार्यक्रमों ने Wharton QS Reimagine Education Award जीते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है IIT Madras.
देखिए, Indian Institute of Technology IIT Madras, इन्होंने Wharton QS Reimagine Education Awards में जो है अपना परचम रह रहा है। इन्होंने दो मुख्य अवार्ड जीते हैं यहाँ पर। एक तो आईआईटी मद्रास का जो कोर्स है बीएस डेटा साइंस, इसमें साथ ही जो एनपीटीईएल के जो कोर्स हैं आईएससी बेंगलोर के साथ मिलकर, इसमें एनपीटीईएल एक बहुत ही अच्छी इनिशिएटिव है, आप में से एस्पिरेंट्स जानते भी होंगे जो टेक्निकल से संबंधित हैं। कई सारे वीडियो लेक्चर्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं अलग अलग स्ट्रीम से संबंधित। अच्छा, तो अगर हम यहाँ बात करें जो आईआईटी मद्रास का ये BS in data science and application program है, इसने सिल्वर मेडल जीता है या सिल्वर अवार्ड जीता है बेस्ट ऑनलाइन प्रोग्राम कैटेगरी में। और NPTEL national programme on technology enhance learning, इसने गोल्ड अवार्ड जीता है लाइफ लॉन्ग लर्निंग कैटेगरी में। आपको जानना चाहिए जो ये Wharton QS Reimagine Education award है, इसे ऑस्कर्स ऑफ एजुकेशन माना जाता है। और ये जो अवार्ड सेरेमनी हुई है ये Wharton campus at Philadelphia USA यहाँ पर हुई है। Researchers at which IIT have developed organic solar cells under the DST RCUK Apex project. DST RCUK Apex परियोजना के तहत किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने जैविक सौर सेल विकसित किए? सही answer option C IIT Kanpur है। आपको जानना चाहिए हाल ही में आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने ऑर्गेनिक सोलर सेल्स डेवलप किए हैं। किस प्रोजेक्ट के तहत? DST RCUK Apex project के तहत। अब जो ये डिवाइस इन्होंने बनाई है इसमें ऑर्गेनिक पॉलीमर PTB7 को डोनर की तरह और PCBM को एक्सेप्टर की तरह यहाँ पर यूज़ किया गया है। आपको जानना चाहिए जो DST RCUK Apex project है ये एक जॉइंटली डेवलप्ड प्रोग्राम है department of science and technology और रिसर्च काउंसिल यूनाइटेड किंगडम के बीच में। एक और क्वेश्चन आपको आईआईटी कानपुर सम, समझना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आईआईटी कानपुर ने आर्टिफिशियल हार्ट ये डेवलप किया है, खास करके उन उन पर्सन्स के लिए जिन्हें एक्यूट कार्डियक प्रॉब्लम्स रहती हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है एग्जाम में किस आईआईटी द्वारा आर्टिफिशियल हार्ट डेवलप किया गया है। Who won junior international badminton championship title in Malaysia? Malaysia में जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन ए है गेटो सोरा। तो गेटो सोरा ये अरुणाचल प्रदेश से हैं, यानी कि भारत से हैं, और बैडमिंटन की राइजिंग स्टार हैं। इन्होंने अंडर नाइन कैटेगरी में junior international badminton championship Malaysia यहाँ पर टाइटल जीता है। आपको जानना चाहिए इन्होंने ये टाइटल मलेशिया की जो सेकंड सीड जेरिल थे इनको हराकर जीता है।
In which city Union Minister for Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur inaugurated the Sports Science Centre? केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने किस शहर में खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है उडुपी। तो आपको जानना चाहिए Union Minister for Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur, इन्होंने Sports Science Centre in Udupi Karnataka, यहाँ पर उडुपी कर्नाटक में इसको इनोग्रेट किया है। किसको? Sports साइंस सेंटर को। तो यहाँ पर जो Sports साइंटिस्ट हैं और एथलीट्स हैं ये मिलकर कार्य कर सकेंगे। आपको जानना चाहिए इन्होंने ये भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कराई कि जहाँ 2014 में आठ सौ चौवन करोड़ रुपए Sports बजट था, वहीं इस साल इकतीस सौ करोड़ रुपए का हो गया है। Who launched Right to Repair portal? Right to Repair portal किसने लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए है पीयूष गोयल। देखिए Minister of Consumer Affairs Piyush Goyal, इन्होंने Right to Repair portal launch किया है ताकि जो कंज्यूमर्स हैं उनको और एम्पावर किया जा सके। साथ ही इन्होंने एन टी एच एप्लीकेशन और न्यू प्रीमाइसेस भी लॉन्च किए हैं नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन सेंटर के दिल्ली में। आपको जानना चाहिए जो ये Right to Repair portal launch किया है, इसके तहत यदि अब कंज्यूमर के पास जो कोई प्रोडक्ट है यदि वो फेल होता है ऑपरेट के लिए, तो उसके लिए मैन्युफैक्चरर पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है कंज्यूमर को। इसी के साथ भारत ने यूनाइटेड स्टेट्स और यूनाइटेड किंगडम जैसी कंट्रीज़ को भी ज्वाइन कर लिया है जिनके पास इस तरह का पोर्टल है, Right to Repair portal. Members of the European Union agreed in principle to implement a minimum tax of what percent on big businesses? यूरोपीय संघ के सदस्य बड़े व्यवसायों पर कितने प्रतिशत का न्यूनतम कर लागू करने के लिए सैद्धांतिक रूप से सहमत हुए हैं? सही आंसर ऑप्शन सी 15% है। आपको जानना चाहिए यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स हैं ये सैद्धांतिक रूप से एग्री कर चुके हैं कि कम से कम 15% का टैक्स जो है बिग बिजनेस पे लगाया जाए। अच्छा, ये किसके तहत लगाया जा रहा है? देखिए Organisation for Economic Cooperation and Development OECD, इन्होंने पिछले साल एक फ्रेमवर्क तैयार किया था, उसमें दो पिलर थे, पिलर वन और पिलर टू। तो अब जो ये मिनिमम टैक्स लगाया जा रहा है फिफ्टीन परसेंट का, ये पिलर टू में इन्होंने बताया था, OECD ने बताया था। और ये भी बताया है कि अगर ये फिफ्टीन परसेंट का टैक्स लगाया जाए तो जो एनुअली जो रेवेन्यू है कंट्रीज़ के लिए वो वन फिफ्टी यूएस डॉलर का हो जाएगा। अच्छा, तो देखिएगा इस डील में क्या एलिमेंट है। एक तो है पिलर वन। इस पिलर में क्या कहते हैं, देखिए जो कंट्रीज़ हैं, जो कंपनीज़ हैं, उनको ये कहा गया है कि आपका जो प्रॉफिट जनरेट होता है उसको आप रिडिस्ट्रीब्यूट कीजिए उस कंट्री में जहाँ पर सेल के ज़रिए आपको पैसा मिल रहा है, ना कि वहाँ पर जहाँ आपके हेडक्वार्टर्स हैं। कंपनीज क्या करती हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज प्रॉफिट तो कहीं कमा रही हैं, लेकिन टैक्स से बचने के लिए अपने हेडक्वार्टर्स किसी टैक्स हेवन कंट्रीज़ में बना रखी हैं जहाँ पर टैक्स काफ़ी कम देना पड़ता है। तो एक है जो आप प्रॉफिट कमा रहे हैं उसको रिडिस्ट्रीब्यूट कीजिए उस कंपनी उस कंट्री में जहाँ पर आप सामान अपना बेचकर या फिर सर्विसेज प्रोवाइड कराकर पैसा कमा रहे हैं। अच्छा, साथ ही भी बताया गया है पिलर टू। अच्छा, पिलर वन में ही देखिएगा, a quarter of any profits they make above the ten percent threshold will be reallocated to the countries where they were earned and taxed there. Pillar two देखिएगा, पिलर टू में ये बताया गया है कि global minimum effective tax rate of 15% determined on a country by country basis. यही जो क्वेश्चन में बात किया गया है। तो पिलर टू में बताया गया है कि कम से कम पंद्रह प्रतिशत का टैक्स जो ये बिग बिजनेस है इन पर लगाया जाएगा, कम से कम पंद्रह प्रतिशत का, और ये साल 2023 से लागू किया जाएगा। और ये पंद्रह प्रतिशत का क्यों लग रहा है? क्योंकि अगर ऐसा पाया जाता है कि जो ये बिग कंपनीज़ हैं, ये जिन कंपनीज़ में जिस जिन देशों में प्रॉफिट कमा रही हैं वहाँ पर काफ़ी कम टैक्स दे रही हैं, तो वहाँ पर फिफ्टीन परसेंट का एडिशनल टैक्स इन पर लगाया जाएगा। Ministry of Power signed an MOU with which organization for implementation of early warning system for vulnerable hydro projects power stations. विद्युत मंत्रालय ने कमजोर जल विद्युत परियोजनाएं बिजली स्टेशनों के लिए पूर्व चेतावनी प्रणाली के कार्यान्वयन के लिए किस संगठन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है डीआरडीओ। आपको जानना चाहिए जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर है, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है Defence Research and Development Organisation DRDO Ministry of Defence के साथ। किस लिए? Early warning systems for vulnerable hydro projects power stations को के लिए, है ना, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए। जो वल्नरेबल हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हैं, पावर स्टेशंस हैं, तो वहाँ अर्ली वार्निंग सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया जा सके इसके लिए। किसके बीच साइन किया गया? जो सेक्रेटरी है ministry of power Alok Kumar और जो सेक्रेटरी हैं डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, साथ साथ डीआरडीओ के चेयरमैन भी हैं डॉक्टर समीर वी कामत, इनके बीच में। Atal Incubation Centre has been launched at BARC. Option C सही है, अटल इंक्यूबेशन सेंटर को बार्क में लॉन्च किया गया है। अब ये बार्क क्या है जानेंगे। देखिए, Atal Incubation Centre Bhabha Atomic Research Centre, BARC इसको बोलते हैं, इसे लॉन्च किया गया है और मुंबई में, मुंबई में है ये बार्क जो है ना, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। तो ये जो अटल इंक्यूबेशन सेंटर बार्क है, इन इसने अपने स्टैब्लिशमेंट के साथ ही एमएसएमई इंडस्ट्रीज़ के साथ भी एग्रीमेंट साइन किए हैं। आपको जानना चाहिए जो ये अटल इंक्यूबेशन सेंटर बनाया गया है बार्क में, इसे Atal Innovation Mission of NITI Aayog इसके तहत बनाया गया है। Women's National Boxing Championship held in which city? Lovlina Borgohain and Nikhat Zareen have won gold medals at this championship. महिला राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप किस शहर में आयोजित की गई? लवलीना बोरगोहेन और निखत जरीन ने इस चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीते हैं। सही आंसर ऑप्शन बी भोपाल है।
आपको जानना चाहिए लवलीना बोरगोहेन और निखत जरीन, इन्होंने गोल्ड मेडल जीते हैं वीमेंस नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में, जो कि भोपाल मध्य प्रदेश में हुई। यहाँ इन्होंने सेवेंटी फाइव के जी में तो लवलीना बोरगोहेन ने मेडल जीता है, गोल्ड मेडल, और जो निखत जरीन है इन्होंने फिफ्टी के जी कैटेगरी में जीता है। इनके अलावा और भी Sports पर्सन रहे, बॉक्सर्स रहे जिन्होंने गोल्ड मेडल जीते हैं, इनके नाम आप देख सकते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए रेलवेज की जो टीम है इसने मेडल टैली को टॉप किया है टेन मेडल्स के साथ। मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर रहा है, हरियाणा तीसरे नंबर पर। Who will be given the first K R Gauri Amma national award? पहला के आर गौरी अम्मा राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन सी है अलेडा गोवेरा गौवरा। देखिए पहला K R Gauri Amma national award ये Cuban social activist doctor Aleida Guevara इनको दिया जाएगा। ये ह्यूमन राइट्स एडवोकेट हैं और डिसेबल्ड चिल्ड्रन के लिए क्यूबा में दो आश्रय भी चला रही हैं, साथ ही जो रिफ्यूजी चिल्ड्रन हैं उनके लिए भी चला रही हैं। ये जो अवार्ड है ये के आर गौरी अम्मा फाउंडेशन द्वारा इंस्टीट्यूट किया गया है। Who was given the Eklavya Puraskar for the year 2022? वर्ष 2022 का एकलव्य पुरस्कार किसे दिया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है स्वस्ति सिंह। तो जाने का एकलव्य पुरस्कार फॉर द ईयर 2022 ये साइकिलिस्ट स्वस्ति सिंह इनको दिया गया है। पाँच लाख रुपए इनको दिए गए हैं। इसी के साथ ये जो अवार्ड है ये हर साल दिया जाता है यंग Sports टैलेंट्स को एनकरेज करने के लिए। आपको बता दें एकलव्य पुरस्कार इसे Indian Metals Public Charitable Trust Impact के द्वारा इंस्टीट्यूट किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। How long is India's longest escape tunnel? Bharat की सबसे लंबी एस्केप टनल कितनी लंबी है? सही आंसर ऑप्शन सी है 12.89 किलोमीटर। तो जानेगा इंडियन रेलवेज ने 12.89 kilometre long T thirteen tunnel जो कि इंडिया की लॉन्गेस्ट एस्केप टनल है सुम्भेर और खारी सेक्शन के बीच में, इसे कंप्लीट कर लिया है। और ये 111 किलोमीटर लंबा जो under construction Katra Banihal section है जम्मू एंड कश्मीर में, उसके तहत बनाई गई है। ये tunnel Udhampur Srinagar Baramulla railway line project का एक हिस्सा है। आपको जानना चाहिए एक टनल है यहाँ पर टनल टी फोर्टी नाइन, तो ये ट्विन ट्यूब टनल है। एक तो इसमें मेन टनल है 12.75 किलोमीटर और एक दूसरी है एस्केप टनल 12.89 किलोमीटर की, जिसकी हम इस क्वेश्चन में बात कर रहे हैं। ये tunnel new Austrian tunnelling method के तहत बनाई गई है।
What is India's rank in the global food security index 2022? वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है सिक्सटी एट्थ। टॉप टेन कंट्रीज आप देख सकते हैं, याद रखिएगा, अभी देखेंगे क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए eleventh global food security index की रिलीज़ किया गया है द इकोनॉमिस्ट के द्वारा। तो चार फैक्टर्स इसमें डिटरमाइन किए जाते हैं, उनके हिसाब से कंट्रीज़ को डिटरमाइन किया जाता है, रैंक दी जाती है। Affordability, availability, quality and safety and sustainability and adoption. तो यहाँ भारत की पोजीशन जो है सिक्सटी एट्थ है, अल्जीरिया की सिक्सटी एट है, भारत का स्कोर फिफ्टी एट पॉइंट नाइन है और चाइना भारत से ऊपर है ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पर। अगर हम बात करें इस 2022 के इंडेक्स में जो टॉप टेन कंट्रीज़ हैं, टॉप टेन में जो एट कंट्रीज़ हैं वो यूरोप से आती हैं। पहले नंबर पर फिनलैंड है, एटी थ्री पॉइंट सेवन स्कोर है इसका। उसके बाद आयरलैंड है, तीसरे नंबर पर नॉर्वे है। अब जो हमने बात की टॉप टेन में एट कंट्रीज़ तो यूरोप की हैं, तो बाकी टू कंट्रीज़ जो बची हैं वे हैं जापान और कनाडा। साउथ अफ्रीका तुनिशा से आगे निकल चुका है और अफ्रीका में मोस्ट फूड सिक्योर्ड कंट्री बन चुका है। पाकिस्तान की रैंक 84 है, बांग्लादेश 80 है, श्रीलंका 79 है, नेपाल 74 है, म्यांमार 72 है। बाकी सभी कंट्रीज़ इंडिया से नीचे हैं। सीरिया सबसे लास्ट में है एक सौ तेरहवें नंबर पर। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Losar festival is celebrated in which UT? Ladakh. Puma India roped in which actress as brand ambassador? Anushka Sharma. The Shantivan is a memorial dedicated to which one of these Indian figures? Answer is Jawaharlal Nehru. Which state in the country has the largest number of centrally protected monuments? Answer is UP. उसके बाद तमिलनाडु है। The government targets to achieve hundred U S hundred billion US dollar export for textile products by 2030. Which subvariant of Omicron is responsible for the new wave of corona infection in China? B F dot seven. Nirman Accelerator Program launched by which I I T's Startup Incubation and Innovation Center? Answer is I I T Kanpur. Which country has passed a law allowing anyone over the age of 16 to change their legally registered gender without any medical supervision? Answer is Spain. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के क्वेश्चंस देखेंगे। Sashastra Seema Bal commemorated its 59th Raising Day on which date? An intense blizzard, snowstorm, bomb cyclone is wreaking havoc across which countries? Former Finance Secretary Hasmukh Adhia has been appointed as Chief Advisor to which state's Chief Minister?
Austra- uh, Australia's men's Test Player of the Year award has been renamed to honor which legendary spinner? P N Vasudevan has been reappointed as MD and CEO of which small finance bank for a further period of 3 years? Which IIT devised a low-cost powerless heating system activated with water that can heat food in remote areas? Nepal President Bidya Devi Bhandari appointed Prachand as the new Prime Minister. What is Prachand's real name? Which film bagged 3 trophies at the Philadelphia Film Critics Circle Annual Awards in Best Foreign Language Film, Best Cinematography and Best Score Soundtrack categories? तो इन 8 क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो अभी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर हम Daily आपके लिए Current Affairs क्विजेज लाते रहते हैं, साथ ही इंपॉर्टेंट PDF भी शेयर करते हैं। यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ फैलो एस के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.